अजुन सीखेंगे रोड के रूस मेरे साथ लंच करेंगी ओ माप कीजिगा मैं तो पहले ही लंच कर चुकी हूँ कोई बात नहीं मिसस नोहारा आप तो यहां रोज ही आती है हम फिर कभी लंच कर लेंगे अच्छा ठीक है मैंने यहां एक भी क्लास मिस नहीं की है मुझे अगले हपते भी यहां पर आना होगा मैं क्या कर सकती हूँ यह सब लाइसेंस डिपार्टमेंट पालों की गलती है उन्होंने दस घंटे क्लास का टाइम और बढ़ा दिया मुझे तो लाइसेंस जल्दी चाहिए था पता नहीं और कितना टाइम लगेगा मैं तो ठक गई हूँ बच्चो यह रहा हमारा न्यू स्टूडेंट अगर तुम्हारे पास कोई सवाल हो तो तुम शिन चान से पूछ लेना टेक है मेरे साथ आकर बैट जाओ जल्दी से आजाओ बैट जाओ दोस क्या तुम पहली बारी चला रही हो तुम्हें पता है कि सबसे पहले क्या करना है नहीं पास होना चाहते हो तो यह सब सही से करना पड़ेगा अच्छा ठीक है यह बच्चा तो किती जल्दी ड्राइविंग सीख गया पर इसकी माँ खो तो देखो कितना टाइम लगा रही है सीखने में माँ कीजेगा मुझे यहाने में काफी वक्त लग गया अरे आप यहाँ शिंचैन की ड्राइविंग कितनी अच्छी है और मैं अभी तक नहीं सीख पाई तीन महीने हो गए मुझे ड्राइविंग सीखते हुए बहुत सारा खर्चा हो गया ड्राइविंग सीखने में मेरा तो सारा बजट विगड़ गया अब मैं क्या करूँ पता नहीं ऐसा कब तक चलता रहेगा अच्छा तो माम आपको लाइसेंस कब मिलेगा चुक चाब बैठे रहो अब तो चाहे कुछ भी हो जाए मैं इस महीने अपना लाइसेंस लेकर ही रहूंगी ठीक है तो मैं तैयार हूँ क्या हम शुरू करें पहला सवल ये क्या है नो पार्किंग का साइन ये इस साइन का मतलब है कि जोन में कोई भी गाड़ी दूसरे को ओवर्टेक नहीं कर सकती ये इसका मतलब सड़क बन रही है और ये ये क्या है मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा सड़क पर बैठना बिलकुल मना है हाँ तुमने बिलकुल सही कहा मम अगर लाइसन्स बनवाना है तो ये सब याद करना पड़ेगा अच्छा चलो एक बार फिर से करते हैं ठीक ही तो सबसे पहला सवल ये क्या है आगे है बिंधी एरिया ये आगे एक स्पीड प्रेकर है और ये वाला हाँ ऐसा साइन तो मैंने पहली बार देखा है इस साइन का क्या मतलब है बिटा ये मैंने बनाया है बिलकुल साफ सड़क आपकी गाड़ी चलाने के लिए अब समझी ये साइन तुमने खुद बनाया है चिंचैल तुम क्यों इस तरह नए-नए साइन्स बना कर शिंचैन क्या तुम ये सारे साइन्स ले जाकर पूरे घर में जगा जगा लगा दोगे क्यों मम क्योंकि अब मैं कार बनने वाली हूं बेटा घर में गंदगी है तो आप ऐसी कार बनी है जो वैक्यूम कर सके ठीक है तो अब मैं बनूंग एक वैक्यूम कार जल्दी से जाकर सारे घर में साइन्स लगा दो सबसे पहले मैं अपना मिरर ठीक करती हूँ मैंने सीट बेल्ट में लगा लिये तो चलो अब मैं अपनी सेफ ड्राइविंग शुरू करती हूँ देखो मैं एक एक्सपर्ट ड्राइवर लग रही हूँ ना मेरी तरह, फिंपिं, सब लग साइड हो जाओ, अब आ गई है मेरी स्पोर्ट कर, फिंपिं धीरे, धीरे, यहाँ स्पीड लिमिट है, 40 किलो मीटर स्पर आर अगर हमने रूल्स फॉलो नहीं किये, तो हमें फाइन भरना होगा पलिस तो है नहीं, को बिख लेगा, फिंपिं अब चाहें जो भी हो जाए, मैं तो सारे के सारे रूल्स फॉलो करूँ ही हाँ, हाँ, क्या ये तुमने मेरी लिप्स्टिक से लिखा है सरा, रुको, माम अगर आपने रूल्स को फॉल नहीं किया, तो फाइन भरना पड़ेगा तेखो, तु मुझे सिखाने की कोशिश मत करो, मैं सब जानती हूँ कि मुझे क्या करना है मैंने कहा, रुप जो शिंचैक, रुप जो, सुन रहा हो तुम स्लो डाउन बोर्ड तो हाइवेज पर लगा होता है, ये बताने के लिए कि आप अपनी गारी की स्पीड को कम कर लीजिए अब हमें बोर मजाना है, पिम पिम, पॉप, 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 पिम, शिंचैक, ये तुम क्या कर रहे हो ये साइन तो स्टॉप का है, लगता है मुझे अब एकदम रुख जाना चाहिए, हमें रुख कर ध्यान से सड़क के दोनों तरफ देख लेना चाहिए और फिर, अरे, शिंचैन चला गया मैंने कहा रुख जाओ शिंचैन अरे, इसका मतलब है कि इस सड़क पर कार की एंट्री बिलकुल मना है कोई भी वाक्यूम कर, इधर ना आए, मैं बात्रूम में हूँ, कार यहाँ पर नहीं आ सकती अपने कार नहीं फिर से मौमू शिंचैन चैन, पहले तुम मुझे ये बताओ, कि तुम ने किस से पूछ कर मेरी लिप्स्टिक को हाथ लगाया तुम अपनी शराद्तों से बास नहीं आओगे, आखिर तुम कब सुधरोगे अब तुम मुझे जल्दी ही लाइसेंस मिल जाएगा क्या हुआ माम माम, ये बार ठीक नहीं है, आपको ये वाला बोट विहान से देखना चाहिए था अगर आपने ये सब जल्दी नहीं सीखा तो आपको लाइसेंस नहीं मिलेगा माम